हलो दोस्तों वेलकम टू यूनिक ऑल्लाइन गुरू चैनल पावर पॉइंट की इस क्लास में आप सभी का स्वागत है और हमारा आज का टॉपिक है दोस्तों ट्रांजिशन ठीक है यह आपको यहां पर दिख रहा होगा यह ट्रांजिशन टैब है आज का हमारा टॉपिक यही है ट्रांजिशन तो देखें दोस्तों ट्रांजिशन का काम करता है जैसे कि आप कभी भी जब पावर पॉइंट में अपना प्रेजेंटेशन बनाते हैं तो कई स्लाइड होता जैसे कि एक यह प्रेजेंटेशन बना है हमारा विजनेश कम्म्निकेशन के उपर तो इसमें देखिए कई सारे स्लाइड है ठीक है तो आप जब यह स्लाइड सो में जाके स्लाइड सुरू करते हैं तब आप एक स्लाइड से दूसरे स्लाइड में जाने के लिए अगर कोई effects लगाना चाहते हैं एक स्लाइड से दूसरे स्लाइड में जाने के लिए कोई इफेक्ट लगाना जाते हैं तो वो किसमें आयगा ट्रांजिसन में ठीक है आएए देखें दोस्तों देखते हैं कैसे काम काचा ट्रांजिसन ठीक है, देखिए इसमें कई सारे हैं, option है, आप कोई भी लगा सकते हैं, ठीक है, हम लगा जिते हैं, peel off ठीक है, peel off का मतलब फाड देना, ठीक है, या crush कर देना, इसको ऐसे mode देना, ठीक है तो इसको अगर पूरे पर लगाना है, तो हम select कर लेंगे, अपना slide जिस पर जिस पर लगाना है control को साथ सभी slide select करके, और जिसको भी लगाना है, मतलब जो भी effect आप चाहते हैं, उसको हम लोग क्या करेंगे, उसको हम लोग यहां लगा लेंगे इसमें मालने जिए हम लगा देते हैं आपका fracture, ठीक है लग गया, अब यह apply हो गया है, ठीक है, अब इसको देखने के लिए slide सो में जाएंगे, और from beginning से कर देंगे, देखिए पहला आगया आपका business communication, दूसरा आगया introduction, तो जैसे ही एक slide से दूसरे slide में हम जा रहे हैं, तो हमारा क्या और transition जो हमने लगाया है, वो effect कर रहा है, ठीक है, देखिए दोस्तों, जितना भी slide बनी है, सब पर transition असर करेगा, वही transition जो हमने लगाया था, आप चाहते हैं कि सब slide पर जितनी भी slide है, मालें जैसे इसमें 10 slide है, इसमें अलग-अलग transition लगाना है, तो वो भी लग जाएगा, इस पर click करिए, पहले वाले पर ये transition लगेगा, दूसरे वाले पर ये लगा दीजिए, तीसरे वाले पर ये लग अब आईए देखिए, इसको भी देखते हैं कैसे काम करता है, slide सोमें जाएंगे, from beginning, देखिए, पहला वाला दूसरा लगा है, दूसरे वाले के लिए, अलग से आगया दूसरा transition है, तीसरे वाले के लिए, ये है, तीसरा transition, चौथे वाले के लिए, अलग से, अब फिर इसक एक slide से, दूसरे slide में जाने के लिए, हम कैसे changes करना चाहते हैं, कैसे उसको present करना चाहते हैं, ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही, thank you very much, चैनल को subscribe करें और वीडियो को like करें